है यहां पर यह smartphone है इस एस त्वाइब के साथ बहुत ज़्यादा कमाल की स्पेसिकेशन लेके आ रहा है यह बहुत जगे यह लिस्ट हो जगा है बहुत जगे इसकी जो है सर्टिफिकेशन हो चुगी है तो यह जो स्मार्टफोन है उसके बारे में कुछ अच्छी खासी और सब कुछ बात करेंगे इस पूरी कहानी को आप में एक्स्प्रेइन करूंगा शुरू करते हैं वीडियो को मेरा नाम है मानप्रताब और मिस्टर वीडिव चैनल देख रहे हैं तो मई के स्टार्टिंग में जो है यहां पर लूवीबिंग जो की शाउमी के जो वाइस हैं और रेडिमी के जनरल मैनेजर हैं उन्होंने अपने वीबो अकाउंट पर पोस्ट करना शुरू कर दिया था कि यहां पर इस महीने आपको रेडिमी की काफी सारे अच्छे स्मार्टफोन डिवाइस देखने को मिलेंगे अब यहां पर जो है लीक्स के हिसाब से रेडिम लेकिन एक नोट सीरीज की भी चांसेद आपको देखने को मिल रहे थे अब यहांसे यह तो नहीं हुआ था कि यह नोट सीरीज का स्मार्टफोन ही है लेकिन अब क्यूंकि यहां पर दो डिवाइस हैं बिल्कुल सिमिलर नेम के साथ जो की बहुत जगे सर्टीफाइब हो च अब यह जो हैं दो हैं तो डेफिनेटली यहां पर मतलब बनता नहीं है कि यह K30i होगा जो कि 5G के साथ आपको एक सस्ता वेरियंट देखने को मिलेगा K30 सीरीज में और साथी साथ Redmi 9 तो अकेला यह उसके साथ भी कोई भी आपको देखने को नहीं मिलेगा तो यहां पर जो model नमर जे 7-AC वाला जो smartphone है वो टैना पर लिस्ट हुआ था जिसके इसापसे जो specifications है वो निकलके आई है और यहां पर listing के इसापसे जो specifications निकलके आई है उसमें आपको देखने को मिलता है 6.57 इंचिस की एक OLED डिस्प्ले जिसका रेजोलुशन है 1080 by 2400 ये QHD डिस्प्ले निकल के आती है वो भी OLED डिस्प्ले है तो definitely यहाँ पर एक बहुत बड़ा जंप होगा अगर ये सीरीज में OLED डिस्प्ले निकल के आती है तो साथियत यहाँ पर एक U-shaped notch जो है वो आपको इसमें देखने को मिलेगा जिसमें 16 Megapixel का front camera setup देखने को मिलेगा अब Note 9 सीरीज में आपको punch hole डिस्प्ले देखने को मिली थी लेकिन इसमें शाहिद आपको देखने को ना मिले यहाँ यहाँ पर एक चीज और कि यह smartphone जो होगा वो होगा 5G certified SA और NSA वाला और मतलब कुल मिला के सारी connectivity आपको इसमें देखने को मिल जाएगी 2G से लेके 5G तक की और साथियत इसमें जो battery होगी वो होगी 4420 mAh की अब आपर FCC certification से यह पता चला था कि यहाँ पर जो J7AC वाला smartphone है उसमें आपको 22.5W की charging देखने को मिलेगी और जो J7BC वाला है उसमें आपको 33W की charging देखने को मिलने वाली है तो यहाँ पर कुल मिला कि जो specifications हैं वो बहुत ज़्यादा कमाल की निकल के आ रही है यहाँ पर आ अगेर में camera setup देखने को मिल रहा है और साथी साथ और जो color scheme देखने को मिल रही है वो भी बिल्कुल similarity ही लग रही है लेकिन यहाँ पर जो specifications हैं जो display अच्छी देखने को मिल रहा है साथी साथ यहाँ बैटरी भी अच्छी है इस processor की अगर हम बात करने तो वही काफी चीज है अब यहाँ पर यह जो स्मार्टफोन थे वह गीगवेंच पर भी लिस्ट हुए थे और हर एक गीगवेंच लिस्टिंग में यह जो दोनों स्मार्टफोन से हैं वह सेम SOC के साथ देखने को मिलते हैं जो की SOC का नाम मॉडल नेम है एक्छुली वह है MT6875 अब यह ज चाइना में एक launch event है मीडिया टेक का और साथ लू वीविंग ने भी जो है मीडिया टेक के launch event को री पोस्ट किया था अपने वीवो पे तो इससे यह बहुत चलता है कि शाओमी का जो रेड्मी है उसके साथ इस मीडिया टेक के launch event का कुछ कनेक्शन है यहाँ पर लीक्स के सा 800 है उसमें आपको 4x4 का देखने को मिलता है core distribution जिसमें की 4 cortex A76 वाले cores हैं और 4 हैं efficiency वाले A55 cores तो यहाँ पर यह जो clock speed सबकी 2.0 GHz की है बिल्कुल सेम अब यहाँ पर top speed 2.6 GHz 8 to 20 बताई जा रही है तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर 2 A76 वाले top performing core देखने हो मिले हैं जो की हो 2.6 GHz पर और बाकी के 2 हो A76 वाले 2.2 GHz पर और बाकी के efficiency cores 2.0 GHz पर ही देखने हो मिले हैं क्योंकि यहाँ पर बाकी के सारे 4 core को अगर वो 2.6 GHz पर clock कर देते हैं तो यहाँ पर जो processor होगा वो बहुत ही जादा powerful हो जाएगा सेम GPU रहेगा माली का G52 वाला जो की Dimensity 800 में देखने को मिलता है पस छोटी मोटी overclocking कर दी जाएगी यहाँ पर Geekbench लिस्टिंग के साथ निकले हुए scores जो आपको देखने को मिलते हैं डिवाइस के वो कुछ इस तरीके से थे यहाँ पर जो J7AC वाला डिवाइस है उसमें आपको सिंगल कोर के score देखने को मिलते हैं 628 के और multi-core score देखने को मिलते हैं 2415 के वहीं जो J7BC वाला है वो आपको single-core score देता है 640 के और multi-core score देता है 2645 के तो यहाँ पर यह जो scores निकल के आ रहे हैं को बहुत ज़्यदा इंप्रेसिव है और यह जो SOC है अगर इन scores के साब से बात की जाए तो आपको Dimensity 820 जो है वो देखने को मिलेगा Snapdragon 855 से जस्क नीचे उसके आसपास की performance आपको दे देगा तो definitely एक Note Series में उस level की performance वाला SOC मिलना काफी जाधा बढ़िया बात है तो यहाँ पर Redmi Note 10 Pro जो है definitely काम में तो है क्योंकि leaks जो है पूरा इशारा कर रही है Redmi Note 10 Pro जो है वो बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा Dimensity 820 है वो आपको देखने को मिलने वाला है 18 माई को और यह सब चीज़ें आपको देखने को मिलती है मैं परस्नली बहुत जाथ एक्साइट है Redmi Note 10 और Note 10 Pro को और ले के Dimensity 820 SOC को ले के भी तो बस आज की वीडियो में इतना ही था आई होप इविड़ आपको अच्छी लिए होगी हो तो लाइक कर दाने वीडियो चैनल करते हैं सब्सक्राइब और बेल आगान दवा देने फूचर वीडियो की नोडिफिकेशन के लिए और कुछ कोशन हो सजेशन हो वीडियो टॉपिक को तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला हुआ जाके मुझे बता सकते हैं मैं सारी कमेंट्स पढ़ता ही हूँ और परसनली बात करना चाहते हैं तो जीरे मेरे इस्टाग्राम हें जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं उससे बात कर सकते हैं और आज की वीडियो में बसे इतना ही मिलना आपसे ग्रीवने तब तक लिए गुड़ बाई अपना ख्याल रखिए